अगर आपको भी खाना खाने के बाद खाना आसानी से पचता नहीं है और बहुत ही जल्दी गैस बनने लगती है, अपच जैसी समस्याएँ होती हैं, तब आप एक बार इस होममेड चूरन की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखें। खाने के बाद आप ये आधा चम्मच चूरन खा लेंगे तो आपको खाना बहुत ही ईजीली डाइजेस्ट होगा और साथ ही गैस भी नहीं बनेगी। इस चूरन को बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में हम डालेंगे एक चम्मच जितनी काली मिर्च, साथ ही हम इसमें डालेंगे दो चम्मच जितनी अजवाइन, जो कि गैस या खाने को पचाने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और हम इसमें डालेंगे ये दो बड़ी काली इलायची। तो काली इलायची को हमें इस तरीके से छील कर इसके अंदर जो दाने होते हैं सिर्फ उसका यूज़ करना है। ये तीनों ही चीज़ें पाचन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। आप इस चूरन को घर पर बनाकर रखें और जब भी आपको लगे कि आपको खाना नहीं पच रहा है या फिर आपको गैस जैसी समस्या है, तब आप इस चूरन को खा सकते हैं। अभी इन सभी चीज़ों को हम एकदम धीमी धीमी आंच पर भूनेंगे, तेज़ आंच पर नहीं भूनना है, अदरवाइज़ जल्दी से सभी चीज़ें जलने लगेंगी और चूरन का जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा कड़वा आएगा। तो बस ये सभी चीज़ें हल्की सी भुन चुकी हैं। गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा करने के लिए एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। जब तक ये मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक हम वापस से गैस पर पैन रखेंगे और इसमें डालेंगे हम एक छोटा चम्मच जितना देसी घी। घी को हल्का गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे दो चम्मच जितना मेथी दाना। मेथी दाना को भी अभी हम धीमी धीमी आंच पर अच्छे से भून लेंगे। मेथी दाना का सेवन करने से हमें एसिडिटी में बहुत हद तक राहत मिलती है, साथ ही ये हमारे पाचन तंत्र को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। काफ़ी सारे लोग तो मेथी को रात को भिगोकर सुबह उसका पानी पीते हैं, जो कि बहुत ही हेल्दी रहता है। तो बस ये मेथी अच्छे से भुन चुकी है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस मेथी को भी उसी सेम प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। जब सभी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो जाएंगी तब हम इन सभी चीज़ों को एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इसका एकदम महीन पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। सभी चीज़ों को जार में डालने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना काला नमक। साथ ही हम इसमें डालेंगे यहाँ पर एक पिंच जितनी ये हींग। हींग डाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, साथ ही ये चूरन को बहुत ही अच्छी महक भी देती है। और हम इसमें डालेंगे दो चम्मच जितनी सौंफ। तो सौंफ को हमने भुना नहीं है, इसी तरीके से कच्ची ही यूज़ करेंगे। सौंफ पेट को ठंडक देगी क्योंकि जितनी भी हमने चीज़ें डाली हैं ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है।
अब हम इसका एकदम महीन पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। ये जितना ज़्यादा महीन होगा आपको इसे खाने में उतनी ही ज़्यादा आसानी रहेगी। तो ये आप देख सकती हैं, मैंने इसका एकदम बारीक पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अभी हम इस पूरे चूरन को किसी भी एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर स्टोर कर देंगे, जिससे जब भी आपको गैस या एसिडिटी जैसी कोई भी समस्या हो तब आप इस चूरन का सेवन कर सकती हैं। या फिर आप खाना खाने के आधे से एक घंटे के बाद हल्के गुनगुने के पानी के साथ आधा चम्मच ये चूरन ले लें, इससे आपको गैस में बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। तो आज को मेरी ये Home Remedy आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ, ताकि मैं इसी तरीके से और इंटरेस्टिंग वीडियोस आप सभी के साथ लेकर आऊँ। तो एक बार फिर से मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।